आज फिर से एक बार क्लास में आप लोगों के समक्ष और आप सभी को आ, मुझे उम्मीद है कि आप सभी बेहतर होंगे और अपने पठन पाठन के कार्यों में लगे होंगे। मैं तो पठन पाठन के साथ सोचता हूँ कि लेखन कार्यों में भी लगे होंगे, क्योंकि 20 तारीख को यानी 20 अप्रैल को उत्तर प्रदेश पीसीएस की मुख्य परीक्षा है। वैसे मैं बता चुका हूँ झारखंड की भी पीसीएस की वैकेंसी आ चुकी है। आज मैं सुबह जब अपना यूट्यूब में देख रहा था तो जाहिर है जब से मैं ये वीडियो तेज़ी से आप लोगों के सामने रख रहा हूँ तो मुझे भी बड़ी जिज्ञासा रहती है कि आप क्या सोच रहे हैं। तो एक विद्यार्थी ने हमें लिखा है कि निबंध के बारे में सर कुछ बताइए। तो जैसे एक स्टूडेंट्स हमको सी साइट के बारे में बताए तो हमने सी साइट का वीडियो अपलोड किया। अब निबंध के बारे में आया और कुछ डायरेक्शन आपकी तरफ से आ रहे हैं, क्योंकि रास्तों की दिलकशी अपनी जगह चलने वालों की भी मर्ज़ी चाहिए, यूँ तो महफिल में सब कहते रहे सुनने वालों की भी मर्ज़ी चाहिए। तो हम क्या कह रहे हैं इम्पॉर्टेंट हो सकता है, लेकिन आप क्या सोच रहे हैं उससे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि आफ्टर ऑल ये वीडियो आप जैसे प्रतियोगियों के लिए ही बनाया जाता है। तो कुल मिला जुला कर आज का जो दृष्टिकोण है, आज का जो परिप्रेक्ष्य है, आपका आज का जो निहित भाव है इस वीडियो का, वो ये है कि किसी तरह कैसे आपको निबंध लेखन की ओर ले जाएं। क्योंकि ये प्रश्न है तो मैं उसमें बहुत शॉर्ट में आपको बता देता हूँ कि what is a निबंध। जैसे कहा जाए एस्से क्या है या what is a essay, निबंध है क्या। निबंध का देखिए अर्थ ही यही है कि जिसमें कोई बंधन नहीं है। जैसे हमने पढ़ाते समय बोला ना, रास्तों की दिलकशी अपनी जगह। आपको अगर ज़रूरत पड़ा, मुझे लगा ये बात बोलनी चाहिए तो बोल दिया। और इसको इस लेक्चर में अगर आप बांधना चाहें तो ये लेक्चर के हिसाब से फिट भी है, क्योंकि इसमें मुझे सिखाते समय कोई बंधन नहीं है। और निबंध की जो दशा और दिशा होती है वो भाषा, शब्द, भाव और निहित मापदंडों में प्रश्न के अंतर्गत लिए गए विचार होते हैं। वो एग्जाम्पल जैसे आप ऐसा समझ सकते हैं, सत्य जिया जाता है, सत्य सिखाया नहीं जाता। हमारी धरा हम ही से, हमसे ही रौनक रहेगी, हमारी धरा पर हम ही से रौनक रहेगी। अगर आपसे ऐसे कुछ फिलोसफिकल या कुछ ऐसे दार्शनिक विचार के निबंध हों तो ज़रा आप सोचने की कोशिश करिए। जैसे मैं कहूँ कि मैं तो ठहरा हूँ, तुम तुम्हारे ठहरने का इंतज़ार कर रहा हूँ। लोग, हमारा लोकतंत्र किधर जा रहा है। मैं कहूँ कि हमारा जो एक छद्म और जो वास्तविक दुनिया के बीच का अंतर हम कब समझेंगे। ऐसे तमाम बातें मान लिया ले आए। उसके साथ दहेज की बात कर लीजिए, आप उसके साथ महिला सशक्तिकरण की बात कर लीजिए, ये भ्रष्टाचार की बात कर लीजिए, नौकरशाही तुम कब सुधरोगे। जैसे हम कहते हैं ना, औपनिवेशिक काल की स्टील फ्रेम की नौकरशाही प्लास्टिक फ्रेम की हो गई, तब भी हम आरोप लगाते तुम कब सुधरोगे, कब तुम नौकरशाह से सिविल सर्वेंट बनोगे। कहने का मैं ये कह, वी आर सॉफ्ट स्टेट. आप आईएएस के निबंध को जाके देखिए, वी आर सॉफ्ट स्टेट.
हम जैसे कह सकते हैं कि मैं इंसान हूँ और इंसानियत को ही जानता हूँ। मान लीजिए इसी पर निबंध लिखना हो, पर्यावरण की क्षति हमारी अपनी निजी क्षति है। जैसे मैं कहूँ कि समाज हम जितना बड़ा करना चाहें बड़ा कर सकते हैं। हम जैसे कह सकते हैं कि अगर हमारे मन और हमारी आँखों में जो दृश्य बनता है वो उसका हकीकत और जो चीज़ सुनते हैं उसके हकीकत का क्या फ़र्क है, जैसे ये अंतर करते हैं हम। तो निबंध में क्या है, निबंध एक साक्षात एक आपकी भावना का उत्कृष्ट प्रदर्शन है। निबंध बिना बंधन का कहा गया एक ऐसा भाव है जिसमें हम काउंसलिंग करते हैं, एग्जामिनर को काउंसलिंग करते हैं भाषा से, बोध से, विज्ञान से, ज्ञान से, सिद्धांत से, नियम से, लेखन से, शब्द से, उच्चारण से, वाक्य से और उसके कॉम्पैक्टनेस से, उसके अंदर के निहित तमाम तरीके के यहाँ वहाँ की चीज़ों को उकेर करके, जैसे कहते हैं ना कि हम ईंट और रोड़ा जोड़ करके एक मीनार बना देने का काम जो करते हैं, वही करते हैं निबंध में। अब आपसे 1200 नंबर का और 800 नंबर, 800, 1200 शब्दों का और 800 शब्दों का आईएएस में दो निबंध पूछा जाता है। पहले जब एक निबंध था तो 2000 शब्द लिखने होते थे ऑलमोस्ट। उत्तर प्रदेश पीसीएस में जाएंगे 700 शब्दों के तीन निबंध मिलते हैं। आप कह सकते हैं कि तीन निबंध, जब से ये 200-250 शब्द लिखने का मैक्सिमम जनरल स्टडीज़ में चलन आया, हालांकि ऑप्शनल में भी ये चीज़ आ गया, तब से लोग लिखने की सीमाओं में दो ढाई सौ शब्दों तक चले गए। 700 शब्द लिखना अब उनके लिए पहाड़ लगता है। जबकि हम लोग जब सिविल सर्विसेज देते थे, जब परिवर्तन नहीं हुआ था 2011 में, उसके पहले हम लोग तो खैर उन्नीस सौ छियानवे सत्तानवे के दौर के हैं, तो उस दौर में देखेंगे तो हम लोग 3500 शब्द ऑप्शनल में, यानी 5 क्वेश्चन का जवाब टिप्पणी के अलावा जो फुल क्वेश्चन हो 700 शब्द लिखते ही थे और निबंध दो दो हज़ार शब्दों को लिखते थे। अब परिवर्तन के साथ आपके शब्द बहुत घटे हैं, तो आपको क्या करना चाहिए, देखे होंगे, मैं एक एग्जाम्पल से आपको एक निबंध का दे देता हूँ, आप इससे समझ जाइए। जैसे सपोज ये कहा जाए कि <clears throat> किसी भी निबंध, मान लो कोई निबंध ले लेते हैं, जैसे कहा जाए कि भ्रष्टाचार जैसे एक निबंध है, भ्रष्टाचार और सत्यनिष्ठा अपने अपनी राह पर चलती है। जैसे यही निबंध है, सत्य, भ्रष्टाचार और सत्यनिष्ठा की अपनी राह होती है। अब देखिए भ्रष्टाचार क्या है, भ्रष्टाचार ज़्यादा होगा तो सत्यनिष्ठा घटेगी। साफ सी बात है कि भ्रष्टाचार की राह अगर चौड़ी होगी तो सत्यनिष्ठा की राह छोटी हो जाएगी, कम चौड़ी रह जाएगी। तो एक दूसरे के प्रतिकार हैं, एक दूसरा बढ़ेगा तो दूसरा घट जाएगा। तो भ्रष्टाचार की राह कहाँ से आई? जैसे द्वितीय विश्व युद्ध से भ्रष्टाचार की राह, या औपनिवेशिक सत्ता के दौर में भ्रष्टाचार का ईस्ट इंडिया कंपनी में 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट आप समझ रहे हैं ना, रेगुलेटिंग एक्ट में क्या किया गया, भ्रष्टाचार को रेगुलेट करना, चीज़ों को रुक रही तो रेगुलेट करना, रेगुलेटिंग एक्ट।
तो औपनिवेशिक काल से चला भ्रष्टाचार भारत के स्वतंत्रता काल के साथ आज भी पूरी तरह पैठ बनाया है। और जबकि आप ऋग्वेद में चले जाइए, उत्तर वेद में चले, जहाँ सत्यनिष्ठा की बड़ी बड़ी बातें होती थी, आज भी वो सकरी गली से गुजर रही है। तो आप युगों के अं-, अंदर देखेंगे, भक्ति काल में देखेंगे, आप किसी भी और भी दोहन करते हुए चाहे चले आइएगा, तो उसमें आप पाएंगे कि सत्यनिष्ठा की खोज हर काल में हुई, लेकिन भ्रष्टाचार औपनिवेशिक सत्ता में जिस तरह बढ़ा, मैं आधुनिक दृष्टि से बोल रहा हूँ, और आज के परिप्रेक्ष्य में जिस तरह का है, उसका एक तुलनात्मक दृश्य आपके सामने होना चाहिए। और भ्रष्टाचार क्या है ये समझो, भ्रष्टाचार की अपनी क्या विशेषता होती है भाई, भ्रष्टाचार ऐसा क्यों खराब है कि समाज को निगल लेता है, और भ्रष्टाचार के लिए सरकार ने क्या उपाय तलाशे हैं, भ्रष्टाचार के लिए जनता की नैतिक जिम्मेदारी क्या है, भ्रष्टाचार के लिए हमारी व्यक्तिगत जिम्मेदारी क्या है, और भ्रष्टाचार के होने से क्या इम्पैक्ट पड़ रहा है, क्या नकारात्मक प्रभाव पड़ रहा है। अगर जो मैंने बोला है, अगर इन्हीं को सवाल बना लीजिए, भ्रष्टाचार क्या है, भ्रष्टाचार क्या है सीख लीजिए, इसका इम्पैक्ट क्या है सीख लीजिए, सरकार ने क्या किया है, सीबीसी वगैरह सुने हैं कि नहीं, सतर्कता आयोग वगैरह, हाँ, 1964 में बना, 1962 में के संथानम की रिपोर्ट के आधार पर, के संथानम साहब चीफ जस्टिस, जस्टिस ऑफ इंडिया हुआ करते थे, तो उन्नीस सौ बासठ में उन्हीं की सिफारिश पर सीबीसीआई भ्रष्टाचार, और भी बहुत सारे देखे होंगे, चाहे प्रशासनिक सुधार आयोग हो या भ्रष्टाचार पे कोई आयोग हो या वीरप्पा मोइली की द्वितीय प्रशासनिक सुधार आयोग की रिपोर्टें हो, भ्रष्टाचार को लिए क्या क्या कहा गया। आप इन सब का सरकार के प्रयासों का, कमेटियों और आयोगों का, उसके निगेटिव इम्पैक्ट का, लोगों की नैतिक जिम्मेदारी का, आपकी व्यक्तिगत जिम्मेदारी का, नौकरशाह हैं या नेता हैं उनके पॉइंट ऑफ व्यू से कैसे जनता के लोक कल्याण के हिस्से को अपने हिस्से में व्यक्तिगत इस, इन सभी चीज़ों को अलग-अलग प्रश्न बना करके आप तथ्य इकट्ठा कर लीजिए। फिर इसी तरीके से सत्यनिष्ठा में आ जाइए कि सत्यनिष्ठा क्या है, सत्यनिष्ठा के लाभ क्या हैं, सत्यनिष्ठा का महत्व क्या है, सत्यनिष्ठा की विशेषता क्या है, सत्यनिष्ठा से देश को क्या ऊंचाई मिलती है, सत्यनिष्ठा से किस तरह समरसता आती है, सत्यनिष्ठा का कैसा प्रभाव पड़ता है, ऐसे तमाम सवालों को उकेर लीजिए, उसमें आप क्वेश्चन अपना चीज़ें भर लीजिए। आप देखेंगे कि आपके पास बहुत सारे मटेरियल्स आ गए अलग-अलग टाइप के। अब उसको पैरा वाइज जहाँ पर जैसा एक इंट्रोडक्शन जैसे हम परिचय देते हैं और एक निष्कर्ष देते हैं जिसको उपसंहार बोलते हैं। ये लिखना नहीं है आपको, परिचय उपसंहार लिखना नहीं है, ये तो कक्षा सात आठ में लिखते थे। परिचय दीजिए पूरा सत्यनिष्ठा भ्रष्टाचार का, फिर उसमें देखिए कि दोनों का टकराव में कहाँ पर क्या प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही हैं, फिर आप उसको पीक पे ले जाइए। भ्रष्टाचार अब निबंध ऐसा समझिए जैसे गेंद फेंकी जाती है और ऐसे गिरती है ऐसे, यानी जहाँ से हम गेंद लेके चलते हैं, यानी कि जहाँ से परिचय वहीं के उपसंहार दो किलोमीटर के बाद गिराए रहते हैं। तो आप दो किलोमीटर क्या है वो सात सौ शब्द, दो किलोमीटर क्या है वो बारह सौ शब्द। तो आप पहले क्वेश्चन जब पुटअप करते हैं, निबंध लिखना कठिन नहीं है, क्योंकि निबंध आप बारह सौ शब्दों को लिखने जाते हैं, जबकि सवाल पचास शब्द का खोजना है। भ्रष्टाचार क्या है, पहले इसका अनुकूलन तो स्थापित कर लीजिए, सत्यनिष्ठा क्या है उसका अनुकूलन तो स्थापित। तो आज से इस वीडियो में, मैं छोटा वीडियो बनाते बनाते भी दस बारह मिनट का हो जाता है, थोड़ी टीचर हूँ, आदत है, थोड़ा बोल देता हूँ, लेकिन आप सुन लिया करिए, क्योंकि आप टीचर का नहीं सुनेंगे तो कुछ सानिध्य में नहीं रहेंगे तो प्रकाश कम पड़ेगा और अंधेरे में चीज़ें कम पनपती हैं, पेड़ पौधे भी प्रकाश के मोहताज होते हैं, ठीक है। तो इस तरीके की जितनी चीज़ है मैं कितना समझा पाने में सक्षम हुआ इस शॉर्ट फॉर्म में, लेकिन मैं आपको इस वादे के साथ इस वीडियो को समाप्त करूँगा कि मैं आपको अगले वीडियो में एक निबंध की पूरी परिपाटी, चाहे पच्चीस बीस तीस मिनट जो भी लगे, मैं पूरा आपको बताऊंगा कि ऐसे निबंध लिखा जाता है। अभी आप सिर्फ निबंध को पकड़िए, उनके अंदर के भीतर के क्वेश्चन को क्रिएट करके मटेरियल का संकलन, कच्चा माल अभी संकलित कीजिए। इसका प्रेजेंटेशन हम अगले वीडियो में आपको ज़रूर बताएंगे। Thank you very much. सुनते रहिए, सब्सक्राइब करते रहिए, लाइक करते रहिए, कमेंट करते रहिए, और आपको ठीक लगता है तो प्रोत्साहित भी करते रहिए, हमको भी मज़ा आएगा और आप भी मज़ा लीजिए। Thank you, thank you और thank you very much.